अगर आप जानना चाहते हैं कि मार्च मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज़ होंगी, क्या आपकी एनर्जीज़ होंगी, कैसे छोटी छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप मार्च मंथ में अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। तो चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कि मार्च 2023 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे, थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं the divine feminine and king of wands. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या मार्च स्टार्टिंग में आप बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स इस Relationship के लिए अपने Partner के लिए ले रहे हैं और कहीं देखिए बहुत आइडियल तरीके से आप चीज़ों को डील कर रहे हैं, एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रख रहे हैं और कहीं पेशेंस भी रख रहे हैं, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि देखिए बहुत एक बैलेंस तरीके से आप चीज़ों को डील कर रहे हैं, जहां एक तरफ बहुत एक एंथुजियाज्म, बहुत एक एक्साइटमेंट है, बहुत बोल्डली, बहुत करेजियसली आप हर चीज़ को डील कर रहे हैं, अगेन एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, डिसीजंस चॉइसेस ले रहे हैं और फिर से देखिए बहुत एक जो बोलते हैं ना आइडियल तरीका होता है, बिल्कुल एक परफेक्ट तरीका होता है, उस तरीके से चीज़ें डील कर रहे हैं। साथ ही साथ यू नो एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट के आप एक सब्र भी रख रहे हैं। लेकिन कहीं मिड मार्च में आप थोड़ा सा चीज़ों से विड्रॉ करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। इसके लिए सब जेमिनीज के लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। लेकिन देखिए यहाँ पर हाई प्रीस्टेस के नीचे द सिल्वर वाटरफॉल का कार्ड कह रहा है कि कोई बहुत बड़ा मसला या फिर बहुत बड़ा इशू नहीं है, डीपर लेवल के लिए या फिर मन ही मन आप एक प्यार मोहब्बत अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं। हो सकता है जेमिनीज आपको ऐसा लग रहा हो कि भाई आप ज़्यादा पीछे इम्पल्सिव हो रहे थे, आप थोड़ा सा जल्दबाजी कर रहे थे, अब थोड़ा सा बैक सीट लेना बहुत ज़रूरी है, कहीं बहुत विजडम के साथ चीज़ों को डील करना बहुत ज़रूरी है। और देखिए इन द प्रोसेस कहीं एक सीक्रेसी भी जेमिनीज आप मेंटेन करते हुए दिख रहे हैं, यानी कि कोई चीज़ या तो आप अपने Partner से छुपा रहे हैं या फिर सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस ऐसी हैं जहाँ पे खुल के आप अपने Partner से नहीं शेयर कर पा रहे हैं अपनी फीलिंग्स, इमोशंस, इंटेंशंस, या कोई और भी चीज़ हो सकती है जिसको अगेन या तो आप हाइड कर रहे हैं या फिर एक सीक्रेसी आप मेंटेन कर रहे हैं। और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी जजमेंट रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक स्टक एनर्जीज में आप खुद को महसूस कर सकते हैं।
एंड इन द प्रोसेस आप बहुत क्रिटिकल, बहुत जजमेंटल होते हुए दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा अगेन एनालिसिस चीज़ों का करते हुए दिख रहे हैं। इसीलिए देखिए यहाँ पर द डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन का कार्ड कहता है कि एक मायूसी, एक परेशानी आप महसूस कर सकते हैं। और देखिए मैस्कुलिन एनर्जीज कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की बात करती हैं, डिस्टॉर्टेड कहीं गलत तरीके से, यानी कि जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स आप ले रहे हैं कहीं वो एक सही तरीका नहीं है, या you know अगेन मैं कहूँगी कि आपका मेथड ठीक नहीं है। और देखिए हो सकता है कुछ डिसीजंस, कुछ चॉइसेस आपने लेनी है, आप नहीं ले पा रहे हैं, आप अपने अंतर्मन की आवाज़ को नहीं सुन रहे हैं, आप कहीं कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग भी करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पर भी देखिए कुछ जेमिनीज़ के लिए सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस रिस्पॉन्सिबल रह सकते हैं, कुछ के लिए आपका थॉट प्रोसेस, आपका बहुत एक क्रिटिकल जो एक एटीट्यूड रह रहा है उसकी वजह से you know एक स्टक एनर्जीज या फिर इस तरीके की एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं। और अब देखते हैं जेमिनीज़ के आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर या तो आपके Partner आपको ओवर कन्विंस कर रहे हैं, कुछ जेमिनीज़ के Partner के लिए लिटरली एक बेगिंग वाली एनर्जीज किसी चीज़ को लेकर हो सकती हैं, कुछ जेमिनीज़ के लिए हो सकता है कि आपसे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस कर रहे हैं। यहाँ पर मैं फिर से कह सकती हूँ कि ओवर आपसे एक्सपेक्टेशंस रख रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट पे कहीं मार्च स्टार्टिंग में वो इतना फोकस नहीं कर रहे हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि किसी चीज़ के लिए कन्विंस कर रहे हैं या फिर कोई चीज़ आपसे चाह रहे हैं, और ये सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन सिक्स ऑफ पेंटिकल्स के नीचे डेटिंग का कार्ड कहता है आपके साथ ज़्यादा मिलना चाह रहे हैं, कनेक्ट करना चाह रहे हैं, बातचीत करना चाह रहे हैं, डेट पे जाना चाह रहे हैं, और इसी को ही लेकर काफ़ी you know आपको कन्विंस कर रहे हैं या फिर आपको बोलते हुए दिख रहे हैं। और कहीं देखिए मिड मार्च के लिए यहाँ पे टेम्परेंस का कार्ड कहता है उनको ऐसा लग सकता है कि कहीं वो ओवर कर रहे हैं। और आपके हम कार्ड्स देखें जेमिनीज, तो यहाँ पे मिड मार्च के लिए हाई प्रीस्टेस का कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है कि आप विड्रॉ कर रहे हैं। इस चीज़ को समझते हुए या फिर कोई और भी रीज़न हो सकता है, वो एक बैलेंस लाना चाह रहे हैं। एंड देखिए बहुत मॉडरेट तरीके से चीज़ों को कर रहे हैं। उनको ऐसा लग सकता है कि भाई ना तो उन्होंने किसी चीज़ को ओवर करना है ना ही कम करना है। और देखिए इसके बावजूद भी कहीं वो एक्शन इनिशिएटिव्स तो ले रहे हैं। तो देखिए नटशेल में मैं आपको यही कहूँगी कि कहीं बहुत बोल्डली, बहुत करेजियसली चीज़ों को मिड मार्च तक या मिड मार्च में डील कर रहे हैं, लेकिन इन्हीं एनर्जीज़ में एक बैलेंस लाते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए एंड मार्च के लिए अबंडेंस का कार्ड कहता है कि डीपर लेवल के लिए बहुत एक प्यार, बहुत एक मोहब्बत आपके लिए महसूस कर रहे हैं, बहुत एक abundant feelings, emotions, love, energies उनके मन में आपके लिए रहती हुई दिख रही हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए या तो एक डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं या फिर मेंटेन करना चाह रहे हैं, या फिर सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस ऐसे हैं जिसकी वजह से एक डिस्टेंस उनको करना पड़ रहा है। और देखिए ये सब जेमिनीज के Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ जेमिनी के Partner के लिए हो सकता है कि सिंपली मार्च मंथ में या फिर एंड मार्च के लिए ज़्यादा दिख रहा है, उनको ट्रैवल करना पड़ रहा है, वो ट्रैवल कर रहे हैं, जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में एक दूरी आ रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि उनके लाइफ में change of place, change of location, change of residence या किसी तरीके के चेंजेस हो रहे हैं और वो उसमें बहुत ऑक्यूपाइड हैं, आपको उतना टाइम नहीं दे पा रहे हैं या फिर इस Relationship पे इतना फोकस नहीं कर पा रहे हैं। और कुछ जेमिनीज के Partner के लिए हो सकता है कि डेलिबरेटली जानबूझ के इमोशनल मेंटल लेवल पे थोड़ा सा डिस्टेंस कर रहे हैं, उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि अगेन डेलिबरेटली जानबूझ के फिजिकल लेवल पे एक डिस्टेंस कर रहे हैं। देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। और अब देखते हैं जेमिनीज की मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मार्च स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द फूल, और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या मार्च स्टार्टिंग में बहुत ही कैजुअली आप लोग चीज़ों को ले रहे हैं, बहुत ज़्यादा फ्यूचर पे नहीं फोकस कर रहे हैं, फ्यूचर की प्लानिंग नहीं कर रहे हैं। पास्ट में अगर कुछ मसले, इश्यूज, प्रॉब्लम्स रहीं तो उनके ऊपर भी नहीं फोकस करना चाह रहे हैं, उनके बारे में भी नहीं सोचना चाह रहे हैं। जैसे चीज़ें आ रही हैं आप लोग उनको वैसे ही लेते जा रहे हैं। बहुत एक यू नो फ्रीडम वाली एनर्जीज आप लोगों की रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे देखिए केयर फ्री एनर्जीज हैं, लेकिन इन द प्रोसेस आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की केयरलेस एनर्जीज भी रह सकती हैं, कहीं थोड़ी सी इमेच्योर एनर्जीज भी रह सकती हैं। और देखिए इन्हीं एनर्जीज के पीछे सब जेमिनीज और उनके Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन यहाँ पे द फूल के नीचे इनर पीस का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा एक कैजुअली चीज़ों को रखते हुए, थोड़ा सा एक केयर फ्री तरीके से चीज़ों को डील करने से एक इनर पीस, एक सुकून आप लोग महसूस कर रहे हैं। तो देखिए ऐसा भी हो सकता है कि एक पीस मेंटेन करने के लिए एक सुकून इस Relationship में रहे, डिलिबरेटली आप लोग बहुत फ्यूचर के बारे में नहीं फोकस कर रहे हैं या फ्यूचर से रिलेटेड बातचीत नहीं कर रहे हैं, और पास्ट से रिलेटेड भी जो भी इश्यूज रहे उनको भी लेट गो कर रहे हैं। एंड देखिए मिड मार्च के लिए यहाँ पर फोर ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड अगेन इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि किसी भी चीज़ को बहुत टाइटली अगर पकड़ा हुआ था, यहाँ पे सब जेमिनीज और उनके Partner के लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि थोड़े से पॉजेसिव हो रहे थे, थोड़े से ऑब्सेसिव हो रहे थे, या फिर ओवर अटैच हो रहे थे, या कोई बात थी उसको बहुत टाइटली पकड़ा हुआ था, या एक दूसरे को बहुत टाइटली पकड़ा हुआ था, तो थोड़ा सा ग्रिप को ढीला कर रहे हैं, थोड़ा सा यू नो अगर बहुत रिजिड हो रहे थे चीज़ों को लेकर तो एक फ्लेक्सिबिलिटी लाने की कोशिश कर रहे हैं। एंड देखिए डीपर लेवल के लिए एक दूसरे के साथ कंपैटिबिलिटी आप लोग महसूस कर रहे हैं, या फिर कैसे एक कंपैटिबिलिटी रहे उस पर वर्क कर रहे हैं। तो फिर से देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सब जेमिनीज और उनके Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि इन्हीं सब चीज़ों की वजह से आप लोगों के बीच में अच्छी एक यू नो अंडरस्टैंडिंग हो रही है, आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि आप लोगों की कंपैटिबिलिटी अच्छी हो रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि कंपैटिबिलिटी अच्छी हो, इस पे वर्क कर रहे हैं। एंड देखिए जो भी हो मिड मार्च के बाद यानी कि एंड मार्च के लिए self respect and seven of pentacles reverse के कार्ड्स कहते हैं कि आप लोग अपने आप को क्रॉस रोड्स पे पा सकते हैं, जहाँ पे जो भी अब तक इस Relationship में हुआ उसी के बेसिस पे अब आगे क्या डायरेक्शन चूज़ करी जाए, किस डायरेक्शन में इस Relationship को लेकर जाया जाए। और देखिए ये सबके लिए फिर से मैं कहूँगी डिफ़र करेगा। जिस लेवल पे आपका Relationship है उसी लेवल से कहीं फ्यूचर का एक कोर्स ऑफ एक्शन के बारे में आप लोग सोचते हुए दिख रहे हैं। कहीं यू नो डिसीजन चॉइस भी हो सकता है, आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इस Relationship से रिलेटेड लेना चाह रहे हैं, एक प्लानिंग किसी चीज़ को लेकर करते हुए दिख रहे हैं, एक सोच अगेन फ्यूचर को लेकर इस Relationship से रिलेटेड आप लोगों के मन में रहती हुई दिख रही है। और फिर से मैं कहूँगी कि इसी से रिलेटेड क्या कोर्स ऑफ एक्शन होना चाहिए, क्या एक डायरेक्शन होनी चाहिए, उसके बारे में सोच रहे हैं। And in the process self respect का कार्ड कह रहा है कि बहुत ज़्यादा आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक सेल्फ रिस्पेक्ट को प्रायोरिटाइज़ कर रहे हैं। आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि भाई जो भी आप डिसाइड करें इस Relationship के लिए या फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन को डिसाइड करें, आप लोग अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को नहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना चाह रहे हैं, कहीं यू नो सेल्फ को नहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना चाह रहे हैं। और देखिए अगर ऐसा आप कर रहे हैं जेमिनीज तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि देखिए जब हम अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को कॉम्प्रोमाइज़ करके कुछ भी डिसीजन लेते हैं, कुछ भी Relationship के लिए करते हैं, एक शॉर्ट टर्म तो हमें गेन हो जाता है, एक शॉर्ट टर्म तो हमें फ़ायदा हो जाता है, लेकिन लॉन्ग रन में वही चीज़ हमें बहुत परेशान करती है, हमारे Relationship में कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, हमारा Relationship ख़राब होता है। तो देखिए छोटा मोटा इशू प्रॉब्लम होता है ना तो होने दीजिए, कोई बात नहीं, लेकिन सेल्फ रिस्पेक्ट को कभी भी ना कॉम्प्रोमाइज़ करिए। और यहाँ पे देखिए एक चीज़ और मैं ऐड करूँगी, सेल्फ रिस्पेक्ट और ईगो में बहुत ही थिन लाइन का डिफरेंस होता है। आपने सेल्फ रिस्पेक्ट रखनी है लेकिन ईगो नहीं रखना है, क्योंकि ईगो रखा तो फिर चीज़ें ख़राब होंगी। तो ये था जेमिनीज़ आप लोगों के लिए मार्च 2023 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।